अगर आपका घर साउथ फेसिंग यानी कि दक्षिण मुखी है और आपने उस मकान के वास्तु दोष को ठीक करने के लिए अगर हनुमानजी की तस्वीर मुख्य द्वार के ऊपर लगाई है तो ये वीडियो बिना स्किप करे ज़रूर एंड तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं बताने जा रही हूँ कि ऐसे मकान में हनुमानजी की तस्वीर बिल्कुल भी नहीं लगाएं, क्योंकि इससे दूसरे कई वास्तु दोष घर में डेवलप होने लगते हैं। इतना ही नहीं बल्कि इसी वीडियो में मैं ये भी बताऊंगी कि ऐसी कौन सी तस्वीर है जो आप लगाएं जिससे कि वास्तु दोष नहीं हो और अच्छा रिजल्ट भी मिले। इतना ही नहीं बल्कि अगर आपके घर में लंबे समय से लड़का या लड़की जो मैरिजेबल एज के हैं पर उनकी मैरिज नहीं हो रही है, या फिर लड़की जिसकी मैरिज हो चुकी है पर किसी न किसी कारण से वो घर में वापस आके उसको रहना पड़ रहा है, तो इस सब का कारण आपके साउथ फेसिंग मकान के दरवाजे के ऊपर लगी हुई हनुमानजी की तस्वीर भी हो सकती है। हालांकि आप सोचेंगे कि पूरी दुनिया में जितने भी वास्तुशास्त्री हैं सब यही बोलते हैं कि अगर साउथ फेसिंग मकान है तो उसके ऊपर हनुमानजी की तस्वीर लगाइए, आपके सारे वास्तु दोष दूर हो जाएंगे, और आप बिल्कुल उलट बात बोल रहे हैं। तो मैं यही बोलूँगी कि मैं doctor Maya Masand, healer astrologer and vastu consultant, मैं पहले भी बहुत बार बोल चुकी हूँ कि मैं ऐसी कोई भी बात आप लोगों के साथ शेयर नहीं करूँगी जो सही नहीं हो, जो प्रूव नहीं हो चुकी हो। अगर सभी बोल रहे हैं इसका मतलब ये नहीं कि हम भी भेड़ चाल करें और उसे फॉलो करें। मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगी कि जब तक, जैसे बोलते हैं ना हाथ कंगन को आरसी क्या, हिंदी प्रदेश के जो नहीं हैं उनके लिए मैं बता दूं, जब हम हाथ में कंगन पहनते हैं तो हमें मिरर को देखने की ज़रूरत नहीं रहती है। तो इसलिए मैं वही रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपको जो बात प्रूव नहीं हो चुकी हो, जो फैक्ट नहीं है, तो आप अपनी और अपनों की या किसी और की भी बात तब तक नहीं मानिए जब तक वो सही साबित नहीं हो गई हो। मैं लगातार पिछले 20 वर्षों से ऑल ओवर इंडिया में सेमिनार्स करते हुए आ रही हूँ, बल्कि मॉरिशस में मेरा एक बुक रिलीज हुआ था जो आई बटन में जाके आप वीडियो में देखेंगे तो मालूम पड़ेगा, जिसमें भी मैंने पब्लिश किया था कि किसी भी हालत में दरवाजे के ऊपर हनुमानजी की तस्वीर नहीं लगानी है अगर वो साउथ फेसिंग मकान है। तो क्या लगाना है वो चलिए जानते हैं। आप चाहें तो वो बुक मंगा के देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, क्योंकि उसमें मैंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें बताई हैं जो कि इन जनरल चलती हैं पर वो सही नहीं है। अगर आप दरवाजे के ऊपर हनुमानजी की तस्वीर लगाते हैं ये सोच के कि वो साउथ दिशा के कारक हैं, हाँ बिल्कुल साउथ दिशा के कारक हैं, परंतु वो क्या करेंगे वहाँ वहाँ उस स्थान की एनर्जी बढ़ाएंगे। ये ये बोल देना कि वास्तु दोष है तो वो ठीक कर देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। उनका अपनी एनर्जी जो है जिस स्थान पे वो रहते हैं उस स्थान की एनर्जी बढ़ाते हैं। अगर साउथ आपके लिए अच्छा नहीं है, एक तरफ से आप ये बोल रहे हैं और दूसरी तरफ उनकी एनर्जी को बढ़ा रहे हैं, ये तो वैसा ही हुआ कि कई वास्तुशास्त्री सॉरी कई ज्योतिषी अगर ग्रह बैठे हुए हैं नीच राशि में तो उसको ठीक करने के लिए उसी ग्रह के स्वामी की अंगूठी दे देते हैं।
जो नीच ग्रह है उसको इन्हेंस नहीं करना है, उसको एनी how अपने से दूर रखना है या फिर उसकी एनर्जी में कुछ ऐसी चीज़ लगानी है जिससे उनकी इंटेंसिटी कम हो। अब साउथ की एनर्जी की इंटेंसिटी कम करती है गणपति जी की तस्वीर। आप गणपति जी की तस्वीर लगाइए, वैसे भी कई लोग लगाते हैं इन जनरल, पर यहाँ पे स्पेशली आपको लगाना है। इतना ही नहीं, अगर आप दरवाजे के अंदर तरफ की गणपति जी की तस्वीर लगाना चाहे तो बिल्कुल लगा सकते हैं, कई लोग लगाते हैं, पर उसके साथ आपको लगानी है विष्णु जी की तस्वीर, जो कि पूरे देश के, पूरे ब्रह्मांड के, पूरे विश्व के संचालक माने जाते हैं, उनकी तस्वीर लगानी है। अगर वो लक्ष्मी जी के साथ हो, जिसमें वो पैर दबाते हुए हैं, तो ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। ये अगर आप तस्वीर लगा लेंगे तो आप कुछ समय के बाद ही ये महसूस करेंगे कि आपके घर में जो अननेसेसरी की साउथ दिशा होने के कारण अननेसेसरी की जो आर्गुमेंट हो रही है, हीट घर में बढ़ रही है, कोई ना कोई आग संबंधी तकलीफ हो रही है, नुकसान हो रहा है, कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई परेशानियां हो हो रही हैं, वो सारी ठीक हो जाएंगी। इतना ही नहीं, बल्कि मैं प्रैक्टिकल आपको एक एग्जाम्पल बता रही हूँ। हालांकि वो बहुत सारे एग्जाम्पल थे, पर इसमें से एक स्पेशली तीन चार जगहों पे जो मैंने रिपीटेड देखा कि जिस किसी के भी घर में साउथ फेसिंग मकान है सपोज, उसके ऊपर उन्होंने हनुमानजी की तस्वीर लगाई, ठीक है, अच्छा रिजल्ट नहीं दे रहा है, फिर भी वो सोच रहे हैं क्यों नहीं रिजल्ट दे रहा है। उसके अलावा अगर उनके घर में कोई भी दीवार तिरछी है तो बहुत ज़्यादा कोर्ट कचहरी और डिस्प्यूट होता है। और अगर तिरछी दीवार के साथ आपके घर में साउथ वेस्ट में टॉयलेट भी है, और साउथ वेस्ट में टॉयलेट नहीं भी हो, सिर्फ तिरछी दीवार भी है, और आपने घर के बाहर साउथ मुखी जो हाउस है, आपका घर है, उसके ऊपर आपने हनुमानजी की तस्वीर लगाई है, तो ऐसे घरों में रिपीटेडली मैंने देखा कि अगर मैरिज हो गई है लड़की की, वो मैरिज के बाद घर वापस आ जा रही है। पहले मुझे लगा एक कोइंसिडेंट हो सकता है, परंतु मैंने बहुत सारे घरों में, चूँकि मैं ऑल ओवर इंडिया में अलग-अलग शहरों में हर महीने तीन चार सेमिनार करते करती रही हूँ, तो उसके कारण मुझे ये अवसर भी मिला कि मैं उसे क्रॉस चेक कर सकूँ। और जब पूरा डिसाइड हो गया तो जाके ही मैंने पर्सनली भी लोगों को सजेस्ट करने लगी और उसका रिजल्ट मिलने लगा। अगर आपके घर में तिरछी दीवार है तो उसका भी आपको करेक्शन करना चाहिए। तिरछी दीवार के साथ अगर आपके घर के बाहर हनुमानजी की तस्वीर लगी है और साउथ फेसिंग मकान है और रिलेशंस में प्रॉब्लम हो रहा है, लड़की की मैरिज के बाद उसे तकलीफ आ रही है या घर में मैरिज नहीं हो रही है, तो उससे भी ज़रूर ध्यान दीजिए। आई होप आपको मुझे आ, मैं जो आपको जो भी सजेस्ट करती हूँ वो आपको पसंद आता है। अगर पसंद आता है तो मेरे वीडियोस लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। और इस प्रकार की कोई भी समस्या हो तो कमेंट्स बॉक्स में बताइए, क्योंकि मैं बहुत दिनों से देख रही हूँ कि बहुत सारी ऐसी समस्याएं रहती हैं जिसका समाधान कुछ और है, पर इन जनरली समाधान कुछ और दिया जाता है। ऐसी कौन से टॉपिक्स हैं, ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो नॉर्मली की जाती हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी और उस पर भी वीडियोस बनाऊंगी। अगर आप लोग कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करते हैं तो ही मुझे लगेगा कि मुझे आप लोगों के साथ कुछ ऐसी चीज़ें भी शेयर करनी चाहिए जो सिर्फ और सिर्फ मैं अपनी पर्सनल vastu विजिट्स में शेयर्स कर, शेयर करती हूँ और लोगों को बताती हूँ, सो that वो मुझे मुझसे जो विजिट कराते हैं उससे उनको कुछ फ़ायदा हो सके। Thanks a lot, have a happy healthy and positive life. इसी प्रकार मेरे वीडियोस में मेरे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए, कोई भी समस्या है उसका समाधान आपको मिलता रहेगा।